नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। मेरा नाम है sam munde. आज हम बात करेंगे यहाँ पे जो टाटा कम्युनिकेशन है उसके बारे में बात करेंगे, जो प्रोडक्ट लिमिटेड है उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, इसका लिस्टिंग डेट देख सकते हैं, ये टी एन कैफे में आता है। यहाँ पे इसका अभी इतना बढ़िया से नहीं है, थोड़ा सा नीचे देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, अभी यहाँ पे सात सौ यहाँ पे सिक्सटी नाइन पे ट्रेड कर रहा है। इंट्राडे का देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कम हो रहा है एक छियासठ पे, और हाई इसका एक सत्तर पे गया था सात सौ, और लो गया था इसका लगभग छः सौ पचास गया था, और हाई गया था आठ सौ नब्बे के करीब गया था। ये तो हो गई लो और हाई की बात। तो चलिए कुछ दिनों में कितना परफॉर्मेंस किया है इसका वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, एक दिन का देखिए तो माइनस में है, एक वीक का, एक मंथ का देखिए वो भी माइनस में है, एक साल का देखिए वो माइनस में है, और एक, एक साल के ऊपर लॉन्ग टर्म के लिए तो थोड़ा सा आपको प्लस में दिखाई दे रहा है। मैक्सिमम देखिए तो अच्छी बात है। अगर एस I P की बात करें तो, तो अच्छी बात है। तो इस तरीके से थोड़ा सा हम कह सकते हैं कि स्टॉक में थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के हिसाब से बढ़िया है, लेकिन शॉर्ट टर्म के हिसाब से इतना बढ़िया नहीं है। तो चलिए यहाँ पे कुछ फंडामेंटल, तो कुछ फंडामेंटल देख लेते हैं। रिव्यू देख सकते हैं इसका 2022 में कैसा आया है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 2022 में अच्छी खासी नेट प्रॉफिट आ चुकी है इसकी। तो यहाँ पे देख सकते हैं, बीबीपी देख सकते हैं, आर भी देख सकते हैं, डेट ऑफ इक्विटी भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से चलिए थोड़ा चार्ट के ऊपर चलते हैं। तो हम ये आपके सामने चार्ट लेके आए हैं और चार्ट में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि ये हाँ, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बुलिश में अभी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यानी बुलिश अभी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हम कह सकते हैं कि इसका एक सपोर्ट जोन कह सकते हैं ये है, और एक रेजिस्टेंस जोन ये है, यानी 840 के ऊपर रेजिस्टेंस जोन है और 690 के ऊपर उसका सपोर्ट जोन है। तो इस बीच में अभी स्टॉक चल रहा है। थोड़ा सा प्राइस एक्शन की बात करें तो ये देखिए यहाँ से और यहाँ से इस तरीके से, नहीं क्या यहाँ पे अभी तो ये सपोर्ट कर रहा है। यहाँ पे 44 एम ए हमने लगाया है, नहीं क्या। तो इसमें आप यहाँ पे देखिए जहाँ जहाँ इसने सपोर्ट लिया है पिछले कुछ सालों में, वहाँ पर उसने अच्छा खासा यहाँ पे रिस्पेक्ट दिया है एम ए यानी 44 एम ए को। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा ये डाउनफॉल है, लेकिन यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे ये थोड़ा सा यहाँ पे बेचने का समय था तो हम यहाँ पे बेच के पैसा कमा सकते हैं उस तरीके से। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे और यहाँ पे अभी यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है। हो सकता है कि ये टारगेट आपका 800 820 के करीब इसमें निकल जाए कुछ दिनों में। तो काफ़ी बढ़िया से मूवमेंट कर रहा है, मूविंग एवरेज पे सपोर्ट अच्छा खासा दिख रहा है, हमें साफ साफ दिख रहा है। तो अभी यहाँ पे बाइंग टाइम कह सकते हैं हम इसका कि आप इसमें लगभग इसके ऊपर आप इसमें लगा सकते हैं, जैसे कि सात सौ साठ के करीब आप खरीद सकते हैं या फिर सात सौ पचास, सात सौ साठ के करीब खरीद सकते हैं। और इसका टारगेट रहेगा आपका लगभग 20 का टारगेट रहेगा लगभग, यानी 820 का या फिर 800 का आप कर सकते हैं इस तरीके से, नहीं क्या, क्योंकि यहाँ पे इसका सपोर्ट जोन ये है और इस जोन ये है, इसमें स्टॉक अभी यहाँ पे घूम रहा है काफ़ी हद तक, इसमें इस तरीके से स्टॉक घूम रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ से यहाँ से आता है, नीचे आता है, सपोर्ट लेता है, फिर से फिर से फिर से और फिर से फिर से, तो इस तरीके से स्टॉक अभी यहाँ पे प्राइस एक्शन मूवमेंट कर रहा है। तो आपको यहाँ पे देखने वाली बात यही है कि इसमें मूवमेंट आ सकती है, 800 का टारगेट आपके सामने निकल सकता है। थोड़ा सा इसे हम कट करते हैं, यहाँ पे इस तरीके से हमें चार्ट के ऊपर दिख रहा है। तो आज के वीडियो में हम इतना ही।